New trader rich trader part one psychology. New trader लालची होते हैं और उनके अनरियलिस्टिक आशाएँ होती हैं, जबकि रिच ट्रेडर उनके रिटर्न्स रियलिस्टिक होते हैं, यानी वास्तविक होते हैं। जब न्यू ट्रेडर जागा और जल्दी से वह अपने सपने के लिए एक एनर्जेटिक महसूस कर रहा था। अपने कंप्यूटर को बूट करते हुए वह मदद नहीं कर सकता था, लेकिन अपने खाते के निर्माण, अपने नियमित नौकरी पर कई घंटों के ओवरटाइम और कुछ अतिरिक्त कैश अर्जित करने के लिए सप्ताह के अंत पर पिज्जा वितरित करने में चली गई कई कष्टदायक जानकारी को याद कर सकता था। लेकिन जब उनकी ज़िंदगी का वह हिस्सा खत्म हो गया था, जैसे ही उसने अपने दस हज़ार डॉलर के खाते के लिए अपना आईडी और पासवर्ड टाइप किया, उसके दिल की धड़कन तेज हो गई। वह तैयार था। वह कैसे नहीं हो सकता था। न्यू ट्रेडर एक साल से अधिक समय से नकली खातों के माध्यम से ट्रेडिंग कर रहा था, सीएनबीसी देखता था और कई ट्रेडिंग गुरुओं का पालन करता था। जिस तरह से उसने इसे देखा वह आसान था। जब एक खाते में बहुत अधिक पैसा खो गया तो उसने बस एक नया खाता खोला और जब उन्होंने एक शानदार वापसी की तो उनकी चुनिंदा मेमोरी ने उस खाते को भूलने का फैसला किया जो इतना खो गया था। इसने उनके अहंकार को पोषित किया, उन्हें विश्वास दिलाया कि वह आसानी से बाजार से बेहतर प्रदर्शन कर सकता है। न्यू ट्रेडर ने अनुमान लगाया कि वह कुछ ही महीनों में अपने खाते को दोगुना कर सकता है, फिर वर्ष के अंत तक ऐसा फिर से कर सकता है जिससे उसका खाता चालीस हज़ार हो जाएगा। यह इतना कठिन नहीं होगा, उसने सोचा। उन्होंने दिग्गज ट्रेडरों के बारे में कुछ किताबें पढ़ी थी, इसलिए अब उन्हें केवल वही करना था जो उन्होंने किया था। दुर्भाग्य से न्यू ट्रेडर के लिए उसने या तो पढ़ा या इस तथ्य को नहीं समझा कि इन्हीं ट्रेडरों को नुकसान हुआ और उनकी आश्चर्यजनक सफलताओं से पहले कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। कई लोगों ने अपनी शुरुआती पूंजी का पचास प्रतिशत या उससे अधिक खो दिया था। कुछ तो दिवालिया भी हो गए थे जब उन्होंने अपने रिस्क को कंट्रोल नहीं किया या अपनी ट्रेडिंग योजनाओं को तोड़ा। लेकिन दुर्भाग्य से न्यू ट्रेडर, जो अभी भी अपनी चमकदार नई दस हज़ार खाते की शक्ति के उत्साह में हाई था, किसी भी नुकसान की कल्पना नहीं कर सकता था। उनके उत्साह ने किसी भी डर या संदेह को दूर कर दिया जो उसके दिमाग में प्रवेश कर सकता था।
नया ट्रेडर ट्रेडिंग के लिए उत्सुक और भूखा था, जल्दी से खुद को टूल से परिचित करा रहा था। ये सभी उसके लिए नए थे, चार्टिंग सॉफ्टवेयर, रियल टाइम ट्रेडों में एंट्री कैसे करें। तो अब केवल एक ही सवाल बचा था, क्या ट्रेडिंग करें, क्या ट्रेड करें? पहले उसे एक ऐसे स्टॉक की आवश्यकता होगी जो उसके पहले लक्ष्य तक पहुंचने में उसकी मदद करने के लिए दोगुना हो, या एक स्टॉक जो 26 प्रतिशत रिटर्न के लिए तीन बार ट्रेड करें। वह गणित जानता था, वह स्कूल में गणित में हमेशा महान था और हमेशा समस्याओं के समाधान खोजने के लिए आदी था। ट्रेड बस गणित था और गणित बस तर्क था। नया ट्रेडर तार्किक था, या तो उसने सोचा, जैसे उसके टॉप चक्रवृद्धि रिटर्न के परिणाम में तैर गया। वह अपने ट्रेडिंग नायकों की तरह कुछ ही वर्षों में करोड़पति बन जाएगा। दरअसल उसका एक ही हीरो रिच ट्रेडर शहर में रहता था। न्यू ट्रेडर ने खुद को बार बार उस व्यक्ति के पास जाते हुए पाया कि एक ट्रेडर कैसे बने। शायद उसे ट्रेडिंग शुरू करने से पहले उससे कुछ अंतिम मिनट की सलाह लेनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि उसे इसकी आवश्यकता थी। बिल्कुल, और इसी तरह न्यू ट्रेडर ने खुद को अपने गुरु के दरवाजे पर दस्तक देते हुए पाया। उन्होंने अपने सामान्य अभिवादन का आदान प्रदान किया और रिच ट्रेडर ने उन्हें अंदर आने दिया। मुझे लगता है कि यह आपके उस खाते के बारे में है, रिच ट्रेडर ने मुस्कुराते हुए कहा। यह पहली बार नहीं था जब न्यू ट्रेडर रिच ट्रेडर के घर खाते के बारे में आया करते थे। मैं वास्तव में आपके सवालों का जवाब देने में सक्षम होने की सराहना करता हूँ, रिच ट्रेडर ने खुद को कुछ ताज़ी पिसे हुए कॉफ़ी के रूप में कहा। न्यू ट्रेडर को सुनते ही एक कॉफ़ी का मग मिला। न्यू ट्रेडर बोलते हैं कि मेरी योजना है कि कॉफ़ी के हाथ में आते ही न्यू ट्रेडर ने बोलना शुरू कर दिया। कुछ ही महीनों में मेरे खाते को दोगुना करने के लिए, फिर इसे फिर से दोगुना करने के लिए, ताकि मैं अगले साल ट्रेडिंग करके चालीस हज़ार तक बना सकूँ। क्या? रिच ट्रेडर ने अजीब सी मुस्कान के साथ उनकी ओर देखा। वाह, उसने काफ़ी की चुस्की ली। तो आप पहले पहले ही साल में दुनिया के टॉप ट्रेडरों में से एक बनने की योजना बना रहे हैं। यह बहुत ही एक आक्रामक लक्ष्य है शुरुआत के लिए। मुझे बस एक ऐसा स्टॉक खोजने की ज़रूरत है जो दो बार दो गुना हो जाए या फिर छब्बीस प्रतिशत का रिटर्न दे, उत्साह के साथ न्यू ट्रेडर ने कहा। अमीर ट्रेडर ने अपना सिर हिलाया, उसके होठों पर मुस्कुराहट वापस आ गई और उसने अपना चश्मा हटा दिया और अपनी आंखों को रगड़ा। ठीक है न्यू ट्रेडर, उन्होंने कहा। उन्होंने एक पल के बाद कहा, जबकि वे रिटर्न संभव हैं, वे आमतौर पर केवल विशेष समय अवधि के दौरान होते हैं, जैसे कि 20 दशक के अंत में तेज़ी से बढ़ता हुआ स्टॉक या 90 दशक के अंत में इंटरनेट स्टॉक में उछाल। ऐतिहासिक रूप से सिस्को, गूगल या एप्पल जैसे कुछ अल्ट्रा हाई ग्रोथ स्टॉक ने लंबे समय तक बहुत अच्छा प्रदर्शन किया।
लेकिन वे बहुत ही खास स्टॉक हैं। और न केवल आपको इन शेयरों को चुनना है, बल्कि आपके पास अधिकार होना चाहिए। सही समय पर खरीदने और बेचने की योजना बनाएँ। आपका गर्म स्टॉक दोगुना होने के बजाय आसानी से 50 प्रतिशत गिर सकता है। न्यू ट्रेडर रुका, उसके साँसें थोड़ी देर के लिए थम गई थी। केवल इतना ही नहीं, बल्कि बाजार को आपके स्टाइल के पक्ष में ट्रेड करना होगा ताकि आप इस तरह के उत्कृष्ट रिटर्न प्राप्त कर सकें। यदि बाजार में मंदी आती है और शेयर गिरता है तो यह दोगुना होने वाला स्टॉक खरीदने की योजना बनाने के लिए आपके पास कोई अच्छा काम नहीं करता है। अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति में या जब आप निवेशकों पर डर हावी हो जाता है तो वे लगभग सब कुछ बेच देते हैं और अपना पैसा वहां ट्रांसफ़र कर देते हैं जहां उन्हें लगता है कि यह सुरक्षित होगा। कभी कभी इसका मतलब उपभोक्ता प्रधान स्टॉक होता है, लेकिन कभी कभी यह बॉन्ड या यहाँ तक कि सोना या तेल जैसी वस्तुएँ भी हो सकती हैं। जब रिच ट्रेडर ने अपना चश्मा वापस लगाया तो उसने देखा कि न्यू ट्रेडर की आशावादी अभिव्यक्ति भ्रम में पड़ गई थी। तो आप कह रहे हैं कि मुझे इस साल मेरा 200 प्रतिशत का रिटर्न नहीं मिल सकता? नए ट्रेडर ने पूछा। रिच ट्रेडर ने तथ्यात्मक लहजे में जवाब दिया, इस साल आपके पैसे खोने की बहुत अधिक संभावना है, लेकिन मैं पैसे बचाने की सारी परेशानी से नहीं गुजरा और खोने के लिए खाता खोलना मेरा एकमात्र उद्देश्य जीतना है, न्यू ट्रेडर ने गर्व से भरी आवाज़ में जवाब दिया। अमीर ट्रेडर ने आहें भरी। बाजार आपको लगातार पैसा कमाने से पहले आपको कई सबक सिखाएगा। सबसे खतरनाक चीज़ जो आप कर सकते हैं वह है कि शुरुआत से ही बहुत पैसा कमाना। वह आमतौर पर लापरवाह की ओर ले जाता है और लंबी अवधि के लिए बड़ा नुकसान होता है। क्या मैं यह नहीं करना चाहता? बड़ी जीत नए ट्रेडर से पूछा। अविश्वसनीय। नहीं, तुम धीरे धीरे अमीर बनना चाहते हो। आप लंबी अवधि में लगातार रिटर्न कमाना चाहते हैं। आपके लाभ को जोड़कर आपका खाता तेज़ी से बढ़ सकता है। जब आप ऐसा कर रहे हों तो आपको अपनी इक्विटी में न्यूनतम ड्राडाउन के लिए, यानी कि लॉसेस के लिए आपके रिस्क को मैनेज करना होगा। सफल ट्रेडिंग न्यूनतम लॉसेस के साथ लगातार बढ़ती इक्विटी पर आधारित है। अपने खाते को ठीक से मैनेज करने से आप उन ट्रेडों के लिए भी तैयार हो जाते हैं जो एक ट्रेंड के दौरान 25 प्रतिशत या उस वर्ष के लिए आपको 200 प्रतिशत रिटर्न देंगे। एक ट्रेडर के रूप में आपका पहला काम ट्रेड पर फोकस करना है, ना कि मुनाफे पर, रिच ट्रेडर ने काफ़ी का घूंट लेते हुए ऐसा कहा। ठीक है, तो अगर मैं ट्रेडिंग पर फोकस करता हूँ तो मैं किस रिटर्न की उम्मीद कर सकता हूँ? नए ट्रेडर ने पूछा।
वास्तव में एक अच्छा ट्रेडर एक वर्ष में 20 प्रतिशत से 50 प्रतिशत या उससे अधिक का रिटर्न प्राप्त कर सकता है। हालाँकि संभावना है कि एक ट्रेडर पहले साल पैसे खो देता है, लेकिन एक शिक्षा हासिल करता है। आपको इसे ट्यूशन देने की तरह देखना होगा। ट्रेडिंग किसी भी अन्य की तरह एक पेशा है। आप ज़्यादातर समय पेशेवरों के खिलाफ ट्रेड कर रहे हैं। एक डॉक्टर सिर्फ एक किताब पढ़कर दवा का अभ्यास शुरू नहीं करता, उसे अन्य डॉक्टरों से उचित प्रक्रिया सीखने के लिए मेडिकल स्कूल जाना चाहिए। डॉक्टर बनने के लिए भुगतान करने से पहले उसे भी गलतियाँ करनी होगी। डॉक्टरों के साथ उम्मीद है कि उनकी गलतियाँ मेडिकल स्कूल में की जाती हैं, ना कि किसी मरीज से। रिच ट्रेडर ने न्यू ट्रेडर की ओर देखा जो ध्यान से सुन रहा था। ट्रेडिंग अलग नहीं है, उन्होंने जारी रखा। मैं यह भी मानूँगा कि सर्जरी के दौरान एक लाश पर और एक जीवित व्यक्ति के संचालन के बीच एक बड़ा अंतर है। मुझे यकीन है कि ऑपरेटिंग सिस्टम में ऑपरेटिंग रूम में तनाव का एक वास्तविक कारक खेल में आता है और डॉक्टर को तनाव का मैनेज करना चाहिए और अपने प्रदर्शन और सही प्रक्रियाओं का पालन करने की उनकी क्षमता पर विश्वास होना चाहिए। एक डॉक्टर यह नहीं सोचता है कि सर्जरी करते समय उसे कितने कितना भुगतान किया जाना चाहिए। आपको एक अच्छी स्ट्रेटजी, स्किल और ट्रेडिंग योजना पर ध्यान करने की आवश्यकता है, प्रॉफिट पर नहीं। अच्छा ट्रेडर आपके मुनाफे का निर्माण करेगा, जबकि मुख्य रूप से आपके मुनाफे पर ध्यान केंद्रित करने से खराब ट्रेड हो सकता है। न्यू ट्रेडर अपने मोमेंटम और निराशा को बढ़ाता हुआ महसूस कर रहा था। यह सलाह शायद किसी और नौसिखिए ट्रेडर के लिए अच्छी रही होगी, लेकिन वह अलग था। वह तेज था और दूसरों की तुलना में बाजार के लिए बेहतर महसूस करता था। वह अपवाद था। जब उन्होंने आखिरकार जवाब दिया तो अपने गुरु से इस व्यंग्यात्मक लहजे को छिपाना मुश्किल था। तो आपको लगता है कि मैं इस साल 50 प्रतिशत रिटर्न या फिर पाँच हज़ार डॉलर का प्रॉफिट कमा सकता हूँ? यह एक रियलिस्टिक टारगेट है जो संभव होगा। अमीर ट्रेडर ने स्पष्ट रूप से उसके रवैये को समझ सकता था, लेकिन उसे परेशान नहीं करना चाहता था। मुझे लगता है कि यहाँ आपको सभी ट्रेडरों के टॉप एक प्रतिशत में डाल देगा। सवाल यह है कि क्या आप बाकी 99 को मात देने के लिए तैयार हैं? अमीर ट्रेडर ने पूछा। बेशक मैं हूँ, नए ट्रेडर ने जवाब दिया। यहाँ तक कि उन्होंने आसान पैसे के ढीलेपन के सपने पर अपनी पकड़ महसूस की। तो यहाँ पर एक कोट है जो जेसी लिवरमोर ने बताया है कि जो लोग आसान पैसे की तलाश करते हैं वे साबित कर देते हैं कि इसके वे भुगतान नहीं कर सकते, क्योंकि इस धरती पर आसान पैसा पाया नहीं जा सकता।
New trader rich trader trading psychology chapter two. नए ट्रेडर तनाव के कारण गलत डिसीजन लेते हैं और रिच ट्रेडर तनाव को मैनेज करते हैं।
नया ट्रेडर पूरी तरह अपना स्टॉक देख रहा था। यह 9.25 से लेकर 9.55 तक चला गया और फिर वापस 9.45 हो गया। वह वॉल्यूम में परिवर्तन को हाई और हाई संख्या में देखना पसंद करता था। वह अपने स्टॉक को चमकीले हरे रंग में चमकते हुए देखना पसंद करता था, जबकि अन्य लाल हो जाते थे। डाउ जोन्स लगातार ले रात रेड में था और नैस्डैक हरे रंग में था। अब उसका स्टॉक 9.40 डॉलर था। अब वह तैयार था। उसे एक हज़ार शेयर चाहिए थे। उसके खाते में दस हज़ार डॉलर थे और वह जानता था कि यह स्टॉक अगले दो महीनों में आसानी से बारह सौ डॉलर तक बढ़ सकता है, जिससे उसे बारह हज़ार बढ़ सकता जिससे उसे छब्बीस सौ डॉलर का प्रॉफिट मिलेगा। उन्होंने नौ दशमलव पच्चीस डॉलर में एंट्री करने का फैसला किया। यह नौ डॉलर पर मजबूत सपोर्ट दिख रहा था और हफ्तों से नीचे नहीं था। यह पिछले एक महीने में लगभग नौ दशमलव जीरो तीन डॉलर रहा, लेकिन नौ डॉलर पर पहुँचने से पहले यह उलट गया और हाई क्वांटिटी में पलट गया। पिछले महीने एक भी नौ दशमलव नवासी की हाई स्तर पर पहुँच गया था, लेकिन एक नए ऐतिहासिक हाई स्तर तक रुक गया। जैसे ही कीमत गिरकर नौ दशमलव तीस डॉलर तक और फिर नौ दशमलव पच्चीस डॉलर पर आ गया, न्यू ट्रेडर ने उत्साह की एक भीड़ महसूस की क्योंकि उसने जल्दी से स्टॉक सिंबल और क्वांटिटी के बगल में एक हज़ार की कुंजी लगा दी। उसका दिल दौड़ रहा था क्योंकि उसने वर्तमान स्थिति को देखने के लिए फिर से अपने माउस पर क्लिक किया। उसके खाते की स्क्रीन पर नज़र डालने से पता चला एक हज़ार share S R R S company का नौ दशमलव पैंतीस पैसे पर एग्जीक्यूट हो गया था। नए ट्रेडर ने कहा और चौंक गया। अपने वास्तविक समय के सपने देखने वाले को देखते हुए उसका खून जम गया क्योंकि उसने वर्तमान भाव देखा और वो नौ दशमलव दस डॉलर पर आ गया था, जबकि उसका भाव नौ दशमलव पैंतीस डॉलर पर ऑर्डर हो गया था। वह बीमार महसूस कर रहा था। मैं बस ढाई सौ डॉलर खो गया। मुझे ढाई सौ डॉलर कमाने के लिए पिज़्ज़ा डिलीवरी करने में पूरा वीकेंड लग जाता है। उसने अपने पेट को कसकर पकड़ते हुए बुदबुदाया। उसका दिल धड़क रहा था, हालाँकि इस बार वह डर से था, उत्तेजना से नहीं। भाव पर मुड़कर देखने पर उसने देखा कि डेली हाई और लो कीमतों के अनुसार स्टॉक सभी तरह नौ डॉलर नौ पॉइंट जीरो एट तक गिर गया था, लेकिन अब उसे नौ पॉइंट पंद्रह डॉलर पर था। उसने खुद को शांत करने की कोशिश की, यह नौ डॉलर पर होगा, फिर घूमेगा और कमाई से पहले बारह डॉलर पहुँच जाएगा। मुझे खरीदने के लिए एक बड़ी कीमत मिली, उन्होंने खुद से कहा।
पेपर ट्रेडिंग और सिमुलेशन एक बात थी, लेकिन यह अलग था। उसका पैसा था। हर प्रतिशत उसके खून, पसीने और आंसुओं से आया था और ढाई सौ डॉलर उसी तरह से छीन लिए गए थे। ऐसा लग रहा था जैसे अभी अभी लूटा गया। जिस तरह से उसने योजना बनाई थी, वह क्यों नहीं रहा था? उसका प्लान क्यों कहीं काम नहीं आया? यह दबाव, तनाव, डर कुछ भी वैसा नहीं था जैसा उसने उम्मीद की थी, खासकर प्राइस में इतनी छोटी गिरावट के लिए। जब वह खुद को एक साथ खींच रहा था तो स्टॉक बढ़कर नौ दशमलव चालीस डॉलर हो गया था, जबकि उसकी खरीदी नौ दशमलव पैंतीस डॉलर में हुई थी। फिर भी पचास डॉलर के प्रॉफिट के बावजूद उसे शांत नहीं किया। वह अभी भी डर से जकड़ा हुआ महसूस कर रहा था। वह इस बात पर डगमगाया कि क्या वह अपना प्रॉफिट ले सकता है या जैसे कि उसके मूल रूप से योजना बनाई थी, और अगले चार हफ्तों में कमाई तक पकड़ लिया। यह एक ऐसा था जैसे वह शारीरिक रूप से अपने दस हज़ार के एक एक पैसे को बिना सुरक्षित जाल के खतरनाक रूप से कड़ी को पार करते हुए महसूस कर सकता था। यह ऐसा था जैसे उसका दस डॉलर किसी भी समय गुमनामी हो सकता है। वह पहले कभी इस तरह के वास्तविक खतरे में नहीं था। वह इसे नहीं समझता था। कांपते हुए उंगलियों के साथ न्यू ट्रेडर ने अपने गुरु को बुलाया। उन्होंने यातनापूर्ण अंगूठी पर जवाब दिया, नमस्ते। न्यू ट्रेडर को शर्मिंदगी महसूस होने लगी। निश्चित रूप से उसकी प्रतिक्रियाएं रिच ट्रेडर को मूर्खतापूर्ण लगेगी। फिर भी वह अपने शब्दों को मजबूर करने में कामयाब। मैंने अपना पहला ट्रेड रखा। यह एक विराम था और न्यू ट्रेडर कसम खा सकता था कि बूढ़ा आदमी मनोरंजन दुकानों में से एक खेल रहा था। अच्छी बात है। ट्रेडिंग करते समय आप अपने तनाव को कैसे कंट्रोल करते हैं? न्यू ट्रेडर ने इतनी जल्दी पूछा कि उसका गुरु मुश्किल से समझ सका। न्यू ट्रेडर ने गहरी हंसी सुनी जो उसके नसों पर पिस गई थी। वह इतना शांत हो सकता था। अधिकांश तनाव अज्ञात चर से उत्पन्न होते हैं। नुकसान का डर, बाजार की नेचर की अनिश्चितता या फिर पैसे कमाने की आवश्यकता। कभी कभी ट्रेडर अपने अहंकार को एक ट्रेड में इस तरह से लपेटने की अनुमति देते हैं कि उनका सेल्फ प्राइस सही होने की आवश्यकता में हो जाता है। रिच ट्रेडर ने आसानी से उत्तर दिया। लेकिन आप तनाव को कैसे कंट्रोल करते हैं? नए ट्रेडर ने आग्रह किया। आप अपने ट्रेडिंग से अधिक से अधिक खातों को हटाकर या फिर अपने तनाव के स्तर को सीमित कर सकते हैं। ट्रेडिंग शुरू करने से पहले आपको अपनी ट्रेडिंग प्लानिंग के बारे में पता होना चाहिए। आपके पास पहले से ही एक वॉच लिस्ट होनी चाहिए। आप क्या खरीदेंगे, क्या बेचेंगे। आपको ट्रेड करने से पहले ही तय करना होगा कि किस स्टॉक के कितने शेयरों का ट्रेड करना है। अमीर ट्रेडर ने अपना गला साफ किया और जारी रखा। इससे पहले कि आप ट्रेड करें, आपको एक एग्जिट स्ट्रेटजी की आवश्यकता है कि आप कब, कैसे या क्यों प्रॉफिट लेंगे, आपका स्टॉप लॉस क्या होगा।
आपको अपने स्टॉक को एक विशिष्ट प्रतिशत हानि, प्राइस उल्लंघन, ट्रेंड परिवर्तन पर बेचने की योजना बनानी होगी। ठीक है, मुझे लगता है कि यह समझ में आता है। सभी ट्रेडरों को तनाव का अनुभव होता है और इसे किसी भी अन्य नौकरी की तरह मैनेज करना चाहिए। यदि आपके पास एक कार्यशील ट्रेड योजना होने के बाद भी आपका तनाव स्तर अत्यधिक है तो आप या तो बहुत बड़ा ट्रेड कर रहे हैं या आपको अपने ट्रेडिंग सिस्टम पर बिलीव नहीं है। यदि आप जानते हैं कि आपका सिस्टम लॉन्ग टर्म विनिंग है तो आपको अपनी पोजीशन साइजिंग को छोटा करने का प्रयास करना चाहिए। यदि आप 1000 शेयरों की क्वांटिटी लेकर आपको परेशानी हो तो आपको 500 क्वांटिटी का शेयर खरीदने का प्रयास करना चाहिए। लेकिन नया ट्रेडर शुरू हुआ, खुद को चुप करने से पहले ताकि रिच ट्रेडर जारी रह सके। यदि आप अभी भी अभिभूत हैं तो प्रति ट्रेड 400 या फिर 300 शेयरों का या फिर उसके नीचे तक जाएँ। यदि आपको लगता है कि आपका तनाव आपके सिस्टम में बिलीव न होने के कारण है तो आपको अपनी स्ट्रेटजी का बैक टेस्टिंग करने की आवश्यकता है। आपके सिस्टम और आपकी जटिलता के आधार पर इसके लिए कंप्यूटर प्रोग्राम या फिर पिछले चार्ट के साथ आपको खरीदने और बेचने के संकेतों की बैक टेस्टिंग करने की आवश्यकता है। आप केवल कागज़ पर या फिर अपने स्टॉक एंट्री एग्जिट संकेतों का ट्रेड करके अपनी ट्रेडिंग पद्धति का परीक्षण कर सकते हैं। आपको अपनी प्रॉफिट लॉस के आंकड़ों का वास्तविक अनुभव प्राप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के बाजारों में कम से कम तीस तीस ट्रेड लेने की आवश्यकता होगी। तो मुझे यह सुनिश्चित करने की ज़रूरत है कि मेरे पास एक सिस्टम है जिसका मैं पालन करता हूँ। फिर मुझे एक ट्रेडिंग योजना तैयार करने की आवश्यकता है जिसके साथ मैं आराम से ट्रेड कर रहा हूँ। फिर मुझे सुनिश्चित करने के लिए सिस्टम का परीक्षण करना होगा कि ये विजेता है कि नहीं। इसलिए मैं स्ट्रेटजी में बिलीव कर सकता हूँ और अपने तनाव को मैनेज कर सकता हूँ। अगर मैं बहुत अधिक दबाव महसूस करता हूँ तो मैं अपने ट्रेडिंग के पोजीशन साइजिंग के आकार को कम कर सकता हूँ। हाँ, बिल्कुल, आपके पास कंट्रोल करने की शक्ति के परिणाम को कंट्रोल करने के लिए एक योजना होनी चाहिए, जैसे stop loss, trading stop loss, position sizing का टाइम और Technical Analysis या फिर टेक्निकल इंडिकेटर। आप जिस स्टॉक का ट्रेड कर रहे हैं उसकी वॉलेटिलिटी के साथ आपको सहज होने की आवश्यकता होगी। ट्रेडरों को एक ट्रेडिंग शैली की आवश्यकता होती है जो उसके व्यक्तित्व के अनुकूल हो। एक स्टॉक की तरह आक्रामक प्रकार जो चलता है और उन्हें भारी प्रॉफिट की संभावना देता है। दूसरों को एक अच्छा स्टॉक स्थिर यानी कि वॉलेटाइल स्टॉक पसंद है जो अनुमानित प्राइस सपोर्ट रेजिस्टेंस स्तर पर ट्रेड कर सकते हैं। कुछ दिन के कारोबार की गतिविधि से प्यार करते हैं, जबकि अन्य सिस्टम पसंद करता है।
जिन्हें केवल महीनों में कुछ बार समायोजन करने की आवश्यकता होती है। महत्वपूर्ण बात यह है कि आप ऐसे सिस्टम का ट्रेड कर रहे हैं जो आपके लिए सुविधाजनक हो और प्रॉफिटेबल हो। यदि आप बीमारी यानी अस्वस्थ स्तर पर तनावग्रस्त हैं तो आपके सिस्टम में आपके विश्वास की कमी या आपके ज्ञान या फिर क्षमताओं में आपके अति या फिर आत्मविश्वास की कमी इसका कारण है। वैकल्पिक बस अपने आप अपने सुविधा क्षेत्र के लिए बहुत बड़ी स्थिति का ट्रेड कर सकते हैं। मैं देख रहा हूँ आप ऐसा लग रहा है जैसे आप अनुभव से बोल रहे हैं। अमीर ट्रेडर फिर से हंसा। अच्छा, मैं समझ गया। मुझसे बात करने के लिए समय निकालने के लिए फिर से धन्यवाद, नए ट्रेडर ने कहा। रिच ट्रेडर ने उत्तर दिया, कोई परेशान की बात नहीं है। अब न्यू ट्रेडर को लगा कि उसने उसे बेहतर समझा। जाहिर तौर पर उसके लिए एक हज़ार शेयर बहुत ज़्यादा था, लेकिन वह जानता था कि उसे क्या करना था। यदि आप ट्रेडिंग के दौरान हाई तनाव का अनुभव करते हैं तो आप बहुत बड़ी क्वांटिटी में कर रहे हैं। आपको अपने सिस्टम पर पर्याप्त भरोसा नहीं है। अपने तनाव को दूर करने के लिए अपने पोजीशन साइजिंग को कम करें और अपने सिस्टम को फिर से परीक्षण करें। इसे बोला है Steve Burns ने।
New trader rich trader trading psychology chapter three. नए ट्रेडर लगातार एक्शन लेने के चक्कर में इम्पेशेंस होते हैं, उनके अंदर धैर्य नहीं होता। नए ट्रेडर बाई सिग्नल यानी कि एंट्री करने के लिए सिग्नल का वेट करते हैं, इसलिए वे इंतज़ार करते हैं। नए ट्रेडर शेयर बाजार खुलने से दो घंटे पहले उठा और अंत में ट्रेडिंग करने के लिए एक दिन की छुट्टी लेकर उत्साहित था। उन्होंने दिन की तैयारी के लिए एक मजबूत कप कॉफ़ी बनाई, अपने कंप्यूटर में लॉगिन किया और एशिया और यूरोप बाजार को देखना शुरू किया। प्रमुख इंडेक्स पर सभी बाजारों में आधा फीसदी तेजी रही। प्री मार्केट ट्रेडिंग में उसका स्टॉक जो उन्होंने आरएसएस का नाम का स्टॉक खरीद रखा था वो नौ दशमलव सत्तर डॉलर पर था। वो हंसा, अब मैं एक दिन में साढ़े तीन सौ डॉलर प्रॉफिट में हूँ। मेरे पास वास्तव में ट्रेडिंग करने के लिए स्किल है, लेकिन सबसे पहले चीज़ें मुझे अपनी पोजीशन साइजिंग के आकार को कम करना चाहिए जो मैं सहज हूँ और एक प्रॉफिटेबल सिस्टम का अनुसरण करने वाली एक ट्रेडिंग योजना तैयार करता हूँ। बाजार खुलते ही उन्होंने आरएसएस के 500 शेयर नौ दशमलव पचहत्तर डॉलर प्रति शेयर पर बेच दिए। उन्होंने स्टॉक में और बाहर ट्रेडिंग करने के लिए कमीशन के लिए प्रॉफिट दस डॉलर घटाकर दस डॉलर कमाया। वह अपने पहले ट्रेडिंग पर 180 डॉलर के मुनाफे से बहुत खुश था। कमाई में जाने के लिए उसके पास अभी भी आरएसएस के 500 शेयर थे। उन्होंने अपनी 12 डॉलर प्राइस सीमा को लक्षित कर लिया था, यानी उसका वो टारगेट था। उन्होंने अपने दस हज़ार के करीब के बजाय पाँच हज़ार से कम स्टॉक की पोजीशन साइजिंग के साथ राहत की भावना महसूस की। अब एक हज़ार शेयरों पर महसूस किए गए जल्दी से हार्ड स्पीड या फिर तनाव का अनुभव नहीं कर रहा था, क्योंकि निष्कर्ष निकाला था कि वह 500 शेयर या फिर 5000 प्रति पोजीशन साइजिंग का आकार उसका रहेगा। हालाँकि वह उम्मीद करता, कर रहा था जैसे जैसे उसका अनुभव और खाता बढ़ता जाएगा, वह बड़े ट्रेडों के साथ अधिक कंफर्टेबल होगा। समय बताएगा। अब उसे लगा कि उसे काम पर वापस अपने खाते में पैसे डालना है। क्योंकि उसका खाता एक मार्जिन खाता था, वह आज इस पैसे के साथ ट्रेड कर सकता था और ट्रेडिंग के लिए तीन तीन दिन इंतज़ार नहीं करना पड़ा था, जैसा कि ट्रेडिंग के लिए कैश खातों वाले अन्य खातों को करना चाहिए। उन्होंने पाँच हज़ार की पाँच सौ शेयरों की स्थिति के साथ अधिक कंफर्टेबल महसूस किया, जो उसकी ट्रेडिंग योजना थी। यदि कोई स्टॉक पचास रुपये का होता तो सौ शेयरों का ट्रेड करता, यदि कोई स्टॉक पाँच रुपये का होता तो एक हज़ार शेयरों का ट्रेड करता, यानी पाँच हज़ार डॉलर का उन्होंने प्लानिंग बनाया था। उन्होंने यह भी सोचा था कि स्टॉक के वॉलेटिलिटी के कारण क्या हो सकता है। आह, यदि वह ऊपर की ओर ट्रेड करना चाहता है तो वह दो परसेंट से पाँच परसेंट डेली उसका रेंज था, उसी के बीच में वो ट्रेड करेगा। यदि इसके बाद उन्होंने ऑनलाइन जाकर अपने स्टॉक यानी आरएसएस की कीमत हिस्ट्री की जांच की। यह एक वॉलेटाइल स्टॉक था। प्राइस मोमेंटम में एक दिन से मुश्किल में एवरेज पाँच प्रतिशत से कम का रिटर्न देता था। इसने न्यू ट्रेडर पर जोर नहीं दिया। वह मोमेंटम के साथ एक स्टॉक चाहता था। चाल दिखाने के लिए उसे कुछ वॉलेटाइल की आवश्यकता थी। ट्रेंड प्रॉफिट कमाने और अपने ट्रेडिंग कॉस्ट को कवर करने के लिए उसने अपनी ट्रेडिंग योजना बनाने के लिए खुद से सवाल पूछना शुरू कर दिया। सीएनबीसी के बैकग्राउंड के बजने, उसके लाइव स्टीमर कंप्यूटर स्क्रीन पर चमकने के साथ वह सोचने के लिए तैयार गया। उसने पीछे मुड़कर अपनी पोजीशन की ओर देखा। उसका स्टॉक अब नौ दशमलव बयानवे डॉलर पर था। वह बावन सप्ताह के हाई स्तर पर से टूट गया था। इससे वह खुश हो गया। उन्होंने एक विजेता को चुनकर एक अच्छे एंट्री पॉइंट पर इसे खरीदकर संतुष्टि की भावना महसूस की। लेकिन फिर उसने सोचा, मैं वास्तव में उस कीमत पर क्यों खरीदा? क्या ऐसा इसलिए था क्योंकि एक अल्पकालिक प्राइस सपोर्ट था? क्या एक कुबड़ था? क्या उसके पास वास्तव में एक सिस्टम थी जिसका वह ट्रेड करना चाहता था, या वह एक केवल एक विवेकाधीन ट्रेडर था जो उसकी राय पर ट्रेड कर रहा था? इन सवालों के जवाब खोजने में उन्हें परेशानी हुई। साथ ही उन्हें एक ट्रेडिंग में काम करने के लिए अपने खाते में पाँच हज़ार डॉलर डालने की तीव्र इच्छा थी। उन्होंने कार्रवाई के लिए अपनी निगरानी सूची को देखा। अधिकांश इंडेक्सों में बाजार लगभग एक प्रतिशत ऊपर था और D M Y S R R S का जो डिमांड है वो चार दशमलव नब्बे डॉलर के नए सप्ताह बावन सप्ताह के हाई स्तर पर था। उन्होंने नहीं सोचा था कि अभी अभी डी एम वाई के चार दशमलव इक्यानवे पर एक हज़ार शेयर खरीदे हैं। स्टॉक अब चार दशमलव पंचानवे पर चला गया, फिर रुका और चार दशमलव बयानवे पर वापस आ गया। वह मुनाफे के लिए एक मजबूत ट्रेंड की उम्मीद कर रहा था। जब वह कुछ मिनटों के लिए चार दशमलव बावन या फिर तिरपन के क्षेत्र के आसपास बिड एंड आस्क प्राइस को लटका हुआ देख रहा था तो उसने खुद को सवाल किया, मैं क्या कर रहा हूँ? मेरे पास बाहर निकलने की कोई रणनीति नहीं है। मुझे यह भी नहीं पता कि मैंने शेयर क्यों खरीदे। उस समय उसके इसका एहसास नहीं था क्योंकि लालच उसका प्रेरक था और भविष्य में यह उसे बुरे डिसीजन लेने के लिए कहेगा। लेकिन अभी भी वह सिर्फ भ्रमित था। हो सकता है कि ट्रेडिंग घंटों के दौरान एक ट्रेडिंग योजना बनाना सबसे अच्छा डिसीजन नहीं था। स्क्रीन पर 30 मिनट तक घूरने और तनाव के बाद स्टॉक कहीं नहीं जाने के साथ उसने बेचने का फैसला किया। उन्होंने चार दशमलव बयानवे में एक हज़ार शेयर बेचे। अच्छी बात है, मैंने उस ट्रेड पर कोई पैसा नहीं खोया। हालांकि करीब से जांच करने पर उन्होंने देखा कि उसके खाते का प्राइस ट्रेड पहले की तुलना में दस डॉलर कम था। उसका लाभ दस डॉलर था, लेकिन अब उसे ट्रेड पर कमीशन के रूप में बीस डॉलर का नुकसान करना पड़ा। अब वह उसके कारण ट्रेड को कवर करने के लिए मूर्खता महसूस कर रहा था। एक ट्रेडिंग योजना बनाने की कोशिश करते हुए ऐसा करना उसे एक हंसी लग रहा था। उसने रिच ट्रेडर को बुलाने का फैसला किया। जब रिच ट्रेडर ने अपने सामान्य सुखद आवाज़ में फ़ोन का जवाब दिया तो न्यू ट्रेडर ने कोई समय बर्बादी नहीं किया। क्या आपने कभी यह जाने बिना ट्रेड किया है कि आपने ऐसा क्यों किया? हाँ, जब मैं छोटा था, लड़ाई की गर्मी में जब दाव ऊंचे थे तो एड्रेनालाईन जा रहा था। मैंने वहाँ पर काम किया जिसका मुझे पछतावा था। क्या ओवर ट्रेडिंग या फिर सहज ट्रेड का कारण बनता है? मैं कहूँगा कि यह विशेष समस्या कुछ अलग के कारण होती है। एक विशिष्ट ट्रेडिंग योजना ना होना, ऊब जाना या फिर परेशान होना या फिर उत्साह की तलाश करना। अहंकारी होने और सोचने के कारण आप अन्य ट्रेडरों की तुलना में होशियार होने के आधार पर ट्रेड कर सकते हैं। और मैं इसे रोकने के लिए क्या कर सकता हूँ? नए ट्रेडर ने पूछा। मैं सुझाव दूंगा कि आप केवल पैसे के लिए ट्रेड करें, मनोरंजन के लिए नहीं, या आप अपने आप ने कुछ भी साबित करने के लिए नहीं। अधिकांश समय प्रॉफिटेबल ट्रेड उबाऊ होता है। यदि आप पहले से ही जानते हैं कि ट्रेडिंग करने से पहले आप क्या करने जा रहे हैं तो इससे बहुत अधिक उत्साह प्राप्त होता है। यदि आप एक ऐसी सिस्टम का ट्रेड करना चाहते हैं जो आपको बाज़ार में प्रॉफिट दे और आपके पास अपने सिस्टम का ट्रेड करने के तरीके के बारे में एक ट्रेडिंग योजना है तो कोई सहज ट्रेड नहीं है। आप एंट्री संकेतों, एंट्री एग्जिट संकेतों की वेट कर रहे हैं। समय के साथ जैसा कि आप केवल अपनी राय के आधार पर ट्रेडों पर नुकसान उठाते हैं, आपको पता चलेगा कि आपका सिस्टम आपको लंबी अवधि में पैसा बनाता है, लेकिन आपका अहंकार आपको छोटे समय में पैसा खो देता है। अपने सिस्टम का ट्रेड करें, अपनी राय का नहीं। यह काफ़ी काम की बात है। बाजार बंद होने से अपनी योजना और को और अच्छे से शोध करें। बाजार ओपन होने पर अपने सिस्टम का ट्रेड करें। मुझे अभी बहुत कुछ सीखना है। सुनने के लिए धन्यवाद, न्यू ट्रेडर ने कहा। अनुभव हमेशा सबसे बड़ा शिक्षक रहा है, रिच ट्रेडर ने उत्तर दिया। नए ट्रेडर ने फैसला किया कि अब और ट्रेड नहीं करने का सबसे अच्छा तरीका होगा, जब तक कि कोई प्लानिंग नहीं थी। यहाँ पर एक कोटेशन है गौतम बुद्ध का, गलत काम करने से बेहतर है कि कुछ ना किया जाए। आप जो कुछ भी करते हैं उसके लिए आप अपने लिए करते हैं। New trader rich trader trading psychology chapter four. नए ट्रेडर इसलिए प्रभावित होते हैं, यानी कि इसलिए ट्रेड करते हैं क्योंकि अपने स्वयं के डर और लालच से प्रभावित होते हैं, जबकि रिच ट्रेडर अच्छे ट्रेडिंग सिस्टम का प्लान करके उसे ट्रेड करते हैं। नए ट्रेडर पहले से ज़्यादा तैयार महसूस कर रहा था। वह यह गंभीर होने का समय था। यह एक ट्रेडिंग योजना बनाना शुरू करने का समय था, लेकिन पहले उन्हें कुछ सवालों के जवाब देने थे। अपने पसंदीदा ट्रेडिंग पुस्तकों में से एक को सेल्फ से हटाकर उन्होंने इस अध्याय में खोला है कि कैसे एक ट्रेडिंग योजना लिखनी है। ट्रेडिंग में एंट्री करने के लिए आपका संकेत क्या होगा, कब बेचेंगे, आपका प्रत्येक ट्रेड पर कितना रिस्क उठाएँगे, आपके ट्रेडिंग का पोजीशन साइजिंग क्या होगा, आप किन शेयरों में ट्रेड करेंगे, आप कितने ट्रेडिंग को कब तक रखेंगे, प्रॉफिट होने के लिए आप अपने सिस्टम का परीक्षण कैसे करेंगे, आपके रिस्क रिवार्ड का रेशियो क्या है। इसलिए उसने डिसीजन लेना शुरू कर दिया। मैं ट्रेन को ट्रेड करूंगा, उन्होंने सोचा, इसलिए मेरे संकेतों को कीमत और क्वांटिटी की ताकत में खरीदने की ज़रूरत है। तो सपोर्ट खरीदने के बजाय वह या तो ब्रेक पर एक नई हाई पर खरीदेगा या फिर एक एवरेज या फिर कीमत के रेजिस्टेंस को तोड़ देगा तब खरीदेगा। उन्होंने प्रति ट्रेड अपने ट्रेडिंग खाते का केवल पाँच प्रतिशत रिस्क लेने का फैसला किया। यह बर्बादी के रिस्क को बहुत कम कर देगा, जिसके बारे में उसने पहले कई बार पढ़ा था। लेकिन यदि उसने पाँच हज़ार की पोजीशन साइजिंग का कारोबार किया है तो वह कुल ढाई सौ डॉलर का रिस्क उठाएगा। पाँच सौ शेयरों की स्थिति के साथ वो पचास सेंट तक प्रति शेयर का होगा। उसके आरएसएस स्टॉक पर उसका स्टॉप लॉस आठ दशमलव पचासी डॉलर होना चाहिए, क्योंकि उसने इसे नौ दशमलव पैंतीस डॉलर पर खरीदा था और अभी भी उसके पास पाँच सौ शेयर थे। मैं आरएसएस को कब बेचने की योजना बना रहा हूँ? अगर मुझे स्टॉप लॉस है तो मुझे प्रॉफिट लेने के लिए प्लान बनाने की ज़रूरत है। बारह डॉलर उसका लक्ष्य था, लेकिन क्या होगा यदि यह स्टॉक ग्यारह दशमलव निन्यानवे डॉलर तक जाता है और फिर उलट जाता है? क्या होगा अगर वह अपने मुनाफे को वापस देने के लिए पर्याप्त हास्यास्पद होगा? शायद पैसे भी खो देंगे अगर वह गिरते रहे, यहाँ तक कि उसके खरीदी प्राइस से भी कम। उन्होंने सोचा कि सबसे अच्छी योजना स्टॉप लॉस को ट्रैक करना और लाभ लेना होगा। यदि यह पाँच प्रतिशत वापस खींच लेता है, यदि यह लगातार बढ़कर नौ दशमलव पचासी डॉलर हो जाता है, फिर वापस नौ दशमलव पैंतीस डॉलर पर आ जाता है तो वह इसे सम आउट हो जाएगा। यदि यह सभी तरह से ग्यारह दशमलव निन्यानवे डॉलर तक चला जाता है, फिर वापस ग्यारह दशमलव उन्नीस डॉलर पर आ जाता है तो वह एक अच्छे प्रॉफिट के साथ बाहर निकल जाएगा। वह अपना सारा मुनाफा वापस देने से बचता था, बेचने की योजना बनाता था। हालांकि इस सिस्टम के काम करने के लिए स्टॉक में एक अच्छा अप ट्रेंड होना चाहिए। एक बुल मार्केट में वह जानता था इसे बहुत अच्छा करना चाहिए। यह मुनाफे को अच्छी तरह से चलने की अनुमति देगा। स्टॉक के सामान्य प्राइस सीमा में चलने पर बहुत सारे स्टॉक स्टॉप लॉस को रोक देगा। इसलिए उन्होंने फैसला किया कि उसके ट्रेडिंग योजना का यानी कि पाँच हज़ार डॉलर होगा और हालांकि कई शेयरों जो किसी विशेष स्टॉक के लिए खरीदते हैं, वह बाजार में सबसे गर्म शेयरों में ट्रेड करेगा, जिसमें कम से कम दस लाख शेयर तरलता के लिए यानी लिक्विडिटी के लिए एक दिन के कारोबार में कम से कम रहेंगे। उसके पास चार प्रतिशत से कम की डेली सीमा होनी चाहिए। यह एक वॉलेटाइल के कारण बंद होने से राहत देगा। इतना ही नहीं, लेकिन इसमें सबसे अच्छे स्टॉक कमाई से पहले पंद्रह प्रतिशत या फिर उससे अधिक तक चल सकते हैं। कुछ स्टॉक अपने रुझान के बदलाव से पचास प्रतिशत या फिर दोगुना भी जा सकते हैं। इससे उन्हें बड़ी विजेताओं को भुनाने का मौका मिलेगा, लेकिन उसकी खरीदारी में जो तेज़ी लाने की ज़रूरत होगी वह एक अप ट्रेंड में चार प्रतिशत देने का रिस्क नहीं उठा सकता था। फिर स्टॉक का पीछा करता था, देर से खरीदता था। एक वॉलेटाइल स्टॉक में जो दिन के दौरान बहुत अधिक चलता है। यह इम्पोर्टेंट होगा कि आपका स्टॉक एक अप ट्रेंड में था और पाँच प्रतिशत वापस नहीं खींचे और उसे रोक दिया। इसलिए उन्होंने फैसला किया कि उन्हें एक स्टॉप लॉस में रखना है ताकि स्टॉक एक अप ट्रेंड की शुरुआत में स्वचालित रूप से खरीदा जा सके। उनकी योजना शेयरों को तब तक रखने की थी जब तक कि वे कीमत में पाँच प्रतिशत की गिरावट के बिना ऊपर जाते हैं। एक प्राइस ब्रेकआउट फेल हो सकता है यदि पहले दिन बेचने और उसे एक दिन ट्रेड करने के लिए मजबूर किया जा सकता है। वह एक साल से अधिक समय के लिए स्टॉक को समाप्त कर सकता है क्योंकि यह कभी भी पाँच प्रतिशत वापस नहीं खींचता और फिर रॉकेट ऊपर और दोगुना होता है। वह अनलिमिटेड उल्टा के साथ अपने ट्रेड में पाँच प्रतिशत या फिर ढाई सौ डॉलर को रिस्क में डाल देगा। उसकी सिस्टम का परीक्षण करने का एकमात्र तरीका पेपर ट्रेडिंग या फिर सिमुलेटर का उपयोग करना था, लेकिन उसका स्टॉक चुनना बहुत एक व्यक्तिपरक और सॉफ्टवेयर में प्रोग्राम करने के लिए विवेकाधीन था। न्यू ट्रेडर ने अपनी ट्रेडिंग योजना में आत्मविश्वास महसूस किया। उन्होंने बस उनके द्वारा पढ़ी गई कई पुस्तकों और रिच ट्रेडर की सलाह के सुझावों का पालन किया। उसने रिच ट्रेडर को फिर से परेशान करने की आवश्यकता महसूस नहीं की।
क्या मैंने उसे काफ़ी परेशान नहीं किया है? उसे ऐसा लगने लगा कि जैसे कोई बिजनेस कोई बिजनेस प्लान लिख रहा हो। यह महसूस कर रहा था कि एड्रेनालाईन की भीड़ से वह अपनी राय पर ट्रेड करने से काफ़ी अलग था। एक पल के लिए उसने सोचा कि क्या उसकी योजना पर्याप्त आक्रामक नहीं थी? उसे अधिक रिस्क लेना चाहिए। क्या ढाई सौ डॉलर का ट्रेड वास्तव में इस सारी परेशानी में परेशानी के लायक था? उसका लालच अधिक आक्रामक ट्रेडिंग प्लान चाहता था। यह एक साल से करोड़पति बनना चाहता था, कुछ सौ डॉलर का ट्रेड करना नहीं चाहता था। जैसे जैसे लालच ने उसे एक अधिक आक्रामक ट्रेडिंग प्लान के लिए लुभाया, डर ने उसे कुतरना शुरू कर दिया। वह अपने दिल और अपने दिमाग में उठने वाले संदेह को महसूस कर सकता था। क्या होगा यदि मैं लगातार अपने पहले दस ट्रेडों को खो देता हूँ और ढाई हज़ार डॉलर तक चला जाता है मेरा लॉस? मैंने उस समय के पैसे के लिए कड़ी मेहनत की है। फिर से इतना कुछ बचाने से मुझे चार या पाँच महीने लग सकता है। उसे मिचली आ रही थी। वह क्या वह उसका लायक था? उसने अपना नौकरी के बारे में सोचते हुए ज़ोर से कहा। फिर उसने दूसरी नौकरी के बारे में, उन्होंने उन किंवदंतियों के बारे में सोचा जिसके बारे में उन्होंने पढ़ा था, जिन्होंने लाखों कमाए थे और रिच ट्रेडर की स्वतंत्रता का आनंद लिया था। रिच ट्रेडर के पास एक अच्छा घर था, उसके पास रिपोर्ट करने के लिए कोई नौकरी नहीं थी, कोई बॉस नहीं था, कोई शेड्यूल नहीं था। वह कॉलेज ड्रॉप आउट होने के बावजूद भी करोड़पति बन गया था। इसलिए न्यू ट्रेडर के पास डिसीजन लेने का समय था। क्या वह बस छोड़ देगा या फिर जीवन भर नौकरी पर वापस चला जाएगा या फिर धन की अपनी यात्रा जारी रखेगा। एक बार में चुनाव करना इतना आसान लग रहा था। वह एक ट्रेडर होगा। किसी अन्य नौकरी ने इस तरह की अवसर और सफलता के इन बाधाओं की पेशकश की। एक लॉटरी की तरह था जिसे वह अंततः कड़ी मेहनत और बिजनेस सीखने के आधार पर जीत सकता था। जैसे जैसे वह बढ़ता सीखता रहा, वह डर और योजना यानी कि उत्तेजना दोनों का अनुभव करते हुए अपनी यात्रा जारी रखेगा। तो यहाँ पर एक चीज़ बताया है, कोटेशन है, गौरव गौरव एक महान केले का छिलका है, जैसा कि आशा, डर और लालच यानी कि भय। मेरी सबसे बड़ी जो स्लिपेज स्थिति आई थी वो भावनात्मक रूप से जूझने के बाद आई थी। इसे लिखा है एड सेकोटा ने। इस अध्याय के पाठ के लिए अनुशासित पठन, सफल ट्रेडरों की सफलता की कुंजी योजना है, प्लानिंग करना है, सावधानीपूर्वक अपने पक्ष में बाधाओं को डालकर सफल ट्रेडर उन जीवाणुओं से आगे निकल जाते हैं जो अदृश्य ट्रेडिंग करते हैं और प्रार्थनाओं पर भरोसा करते हैं। यदि आप अपने जीवन में जीतना चाहते हैं तो आपको अध्ययन करना होगा, कड़ी मेहनत करना होगा और डिसिप्लिन होना होगा। कोई शॉर्टकट तरीका नहीं है ट्रेडिंग के रूप में। विस्तृत ट्रेडिंग करने के लिए आपको अच्छी तरह से तैयार बाज़ारों में यानी कि प्लानिंग बेस बाज़ारों में एंट्री करने की आवश्यकता है, क्योंकि ये तूफान का मौसम होता है। New trader rich trader trading psychology chapter five, न्यू ट्रेडर इसलिए असफल होते हैं क्योंकि वे सीखना बंद कर देते हैं। रिच ट्रेडर कभी सीखना बंद नहीं करते मार्केट के बारे में। नया ट्रेडर महसूस करना, महसूस कर उठा कि उसने आखिरकार ऐसा कर लिया है। वह एक ऐसा सिस्टम चाहता था, एक अच्छा ट्रेडर बनना चाहता था। उसकी अपनी शैली और उसकी ट्रेडिंग योजना थी। उसने न्यू ट्रेडर को यह कहने के लिए या फिर देखने के लिए बुलाया कि क्या यह ब्रंच के लिए उपलब्ध है। शनिवार का दिन था, बाजार बंद था, तो एक ट्रेडर क्या करता है? आराम करे और उसके मुनाफे का प्रॉफिट का आनंद ले। वे मिलने के लिए तैयार हो गए। दोपहर से पहले वे एक घरेलू रेस्टोरेंट में अपनी पसंदीदा के नाश्ते का आदेश दे रहे थे। उन्होंने आराम किया और स्वादिष्ट भोजन के लिए बस गए। मैंने इस ट्रेडिंग चीज़ का पता लगाया है कि न्यू ट्रेडर ने अपने अंडे का आनंद लेते हुए नीले रंग से कहा। रिच ट्रेडर ने अपने संतरे के रस का एक दम घोट घूट लिया, लगभग हँसी के साथ। बहुत ही हास्यपद लग रहा था। रिच ट्रेडर की प्रतिक्रिया से प्रभावित होकर न्यू ट्रेडर ने पूछा, यह एक गंभीर बिजनेस है। I am sorry, rich trader ने अंत में अपनी सांस पकड़ते हुए क्या मुझे समझ में नहीं आया, लेकिन वह जानता था, फिर हंसता था। मैंने बहुत शोध किया, अपनी शैली पर फैसला किया, ट्रेड पर मैंने अपनी ट्रेडिंग योजना भी लिखी है, उन्होंने कहा। रिच ट्रेडर को कागज़ का एक टुकड़ा मुड़ा हुआ सौंपते हुए फिर रिच ट्रेडर ने उसे ध्यान से देखा। यह एक महान शुरुआत है। शुरू, न्यू ट्रेडर ने अविश्वसनीय रूप से कहा, जैसे ही उसने एक दूसरा टुकड़ा प्राप्त किया खाने का। यह आपके पहले फ्रेशमैन पेपर की तरह है जिसे आप अपनी पहली कक्षा के लिए बदल रहे हैं। यदि आप एक सफल ट्रेडरों की तरह हैं तो आपको पहले इस सिस्टम का परीक्षण करना होगा, फिर क्लोजिंग करना होगा। अमीर ट्रेडर ने संतरे के रस का एक और घूंट पिया और यह थोड़ी देर के लिए अच्छा काम कर रहा था, फिर अचानक काम करना बंद कर देता है। बाजार की स्थितियों में बदलाव के कारण आपकी कैपिटल को एक अच्छी बड़ा ड्राफ्ट दे सकता है, यानी लॉस में डाल सकता है। सिस्टम कभी भी काम नहीं कर सकता है, या फिर कभी भी फेल भी हो सकता है। यह आपको एक ऐसे बुल मार्केट में अच्छा प्रॉफिट कमा सकता है या फिर फुल एक बियर मार्केट में आपको वापस ढकेल भी सकता है। यदि आप एक बियर मार्केट में प्रॉफिटेबल होना चाहते हैं तो आपको अपने सिस्टम को उलटना पड़ सकता है और सपोर्ट के माध्यम से टूटने पर उस स्टॉक को कम बेचना पड़ सकता है। सिमुलेशन और रियल पैसे दोनों में आपके सिस्टम का परीक्षण करना आपको बहुत कुछ सिखाएगा। आपको सबसे पहले अपने जीत के प्रतिशत, अपने जीत और हार के एवरेज पोजीशन का अंदाज़ा लगाना होगा। न्यू ट्रेडर उस आत्मविश्वास को महसूस कर सकता था जब वह रेस्टोरेंट में चला गया था। ट्रेडिंग को इतना जटिल क्यों होना पड़ा? रिच ट्रेडर के पाठ के बाद उसने महसूस किया कि उसकी भूख शून्य हो गई थी और निराशा उसके कंधों पर आ गई थी। उन्होंने इस संभावना पर भी विचार नहीं किया था। उसका सिस्टम केवल शुरुआत ही ना की, बल्कि एक होमवर्क और एक अध्ययन का अंत भी था। ऐसा लग रहा था कि रिच ट्रेडर के साथ वह मुलाकात उतनी अलग नहीं होगी जितना उन्होंने सोचा था। वह हमेशा कॉन्फिडेंस से भरे हुए थे, लेकिन विनम्र बने रहे। तो मेरा अगला कदम सिस्टम परीक्षण और समायोजन करना है, रिच ट्रेडर ने पूछा, अपने अहंकार को छिपाते छिपाने का प्रयास करते हुए। हाँ, आपका सिस्टम ठोस सिद्धांतों पर बना है, लेकिन आपका जितना संभव हो सके उन्हें मापने की ज़रूरत है। आपको इस बात का रिकॉर्ड बनाने की ज़रूरत है कि सिस्टम वास्तविक ट्रेड में कैसा प्रदर्शित करता है। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपको अपनी योजना के अनुसार सिस्टम में ट्रेड करने में अपने डिसिप्लिन और कॉन्फिडेंस का परीक्षण करने की आवश्यकता है। रिच ट्रेडर ने एक टुकड़ा लेते हुए कहा। न्यू ट्रेडर ने रक्षात्मक रूप से रिच ट्रेडर से खुश होकर बाहें उठाई। मैं एक ट्रेडिंग जर्नल लिखने का भी कंप्यूटर से सुझाव देना चाहूँगा। ट्रेडिंग से पहले और बाद में अपनी योजना को लिस्ट कर दें। अपनी ट्रेडिंग योजना सिस्टम के अनुसार सही समय पर खरीदने बेचने की अपनी क्षमता में किसी भी समय समस्या को रिकॉर्ड करें, यानी कि ट्रेडिंग जर्नल बनाएँ। अनुशासन के उल्लंघन को रिकॉर्ड करें। जब भी आप कोई रूल को तोड़ते हैं तो भी उसको लिखें। अपने ट्रेडिंग योजना को आपने क्यों प्लान नहीं किया उसको भी लिखें। आपको अपनी ट्रेडिंग लालच, डर की भावनाओं पर हावी होने वाले अहंकार के प्रति आपको हमेशा सतर्क रहना चाहिए। बोरियत अच्छे ट्रेडरों को बुरे ट्रेडरों में बदल सकती है, क्योंकि वे मुनाफे के बजाय कार्रवाई की तलाश करते हैं। एक ट्रेडिंग पत्रिका एक शिक्षक की तरह होती है जो ट्रेडरों को अपने बारे में सिखाता है। न्यू ट्रेडर ने अपना पहला जवाब थोड़े पीछे किया कि यह मूर्खतापूर्ण होगा कि हम समय की बर्बादी थी, लेकिन अब जानता है कि रिच ट्रेडर के दिल में उसका सबसे अच्छा काम हित के लिए था। अभी तक उसे गलत नहीं करना था। वह ऐसा ना करने के बाद भी फिर से महसूस मूर्ख महसूस नहीं करना चाहता था। मेरी पत्रिका मुझे क्या सिखाएगी, क्या दिखाएगी, क्या पैटर्न, किस तरह के पैटर्न, आपके अच्छे ट्रेडों और आपके बुरे ट्रेडों का कारण बनाने वाले पैटर्न। आप क्या सोच रहे थे, आपकी योजना के विरुद्ध जाने का क्या कारण था, साथ ही किस बात ने आपको सर्वोत्तम ट्रेडों के संभव बनाया। आप ऐसे पैटर्न भी देख सकते हैं जो दिखाते हैं आपका सिस्टम सुबह या ट्रेडिंग के अंतिम में दो घंटे में सबसे अच्छा काम करता है। आपको आपके वास्तविक ट्रेडिंग जानकारी, आपकी मनोदशा, आपकी फीलिंग, आपका टारगेट, यहाँ तक कि अपने चार्ट के साथ जितना संभव हो सके अपनी पत्रिका में अधिक से अधिक जानकारी पैक करनी है, यानी कि जर्नल में आपको लिखना है। यदि संभव हो तो इसको मार्क लगा दे सेल के क्षेत्रों के साथ। मैं तब ऐसा करूँगा, न्यू ट्रेडर ने अपने आखिरी पैक पैक का केकड़ा उठाते हुए कहा।
तथ्य यह है कि उसने अपने पसंदीदा केक भूख नहीं थी, वह काफ़ी परेशान था। क्या उसे अन्य कारक था जो उसे लगता था कि इम्पोर्टेंट है? रिच ट्रेडर ने निराशा से पूछा, फिर भी उम्मीद से। हमेशा विनम्र रहें, हमेशा जान लें कि बाजार इतना बड़ा है कि कोई भी इसे महारत हासिल कर सकता है। आपको अपने बारे में, बाजार के बारे में और रिस्क के बारे में सीखना कभी बंद नहीं करना चाहिए। रिच ट्रेडर ने एक प्रश्न पूछने से पहले कहा, आपने कितनी ट्रेडिंग किताबें पढ़ी है? न्यू ट्रेडर ने जवाब दिया, दस। अधिकांश सर्वश्रेष्ठ ट्रेडर सैकड़ों किताबें पढ़े होते हैं और पढ़ते रहते हैं, रिच ट्रेडर ने कहा। वह किसी तरह से वह उम्मीद कर रहा था। आप हर दिन चार्ट देखने में कितना समय लगाते हैं? रिच ट्रेडर ने न्यू ट्रेडर से पूछा। तो उसने झिझकते हुए जवाब दिया, महान ट्रेडर होमवर्क करने, सपोर्ट रेजिस्टेंस, ट्रेंड की पहचान करने में दिन में घंटों समय बिताते हैं। महान ट्रेडर दिन भर यानी जीवन भर सीखने वाले होते हैं। मेरी सलाह है कि हमेशा बाजार के छात्र बने रहें। हर रात हमेशा बिस्तर पर जाएं, बाजार के बारे में अधिक समझें। जब आप जागते हैं थे या फिर कड़ी मेहनत, अनुभव और फोकस के साथ आप एक दिन उस सारे समय को पैसे में बदल लेंगे। मेरे पूरे जीवन में मैं एक एक ट्रेडिंग विषय क्षेत्र में किसी भी बुद्धिमान लोगों से नहीं जानता था जो हर समय पढ़ा। इसे लिखा है बर्कशायर के हैथवे, बर्कशायर हैथवे यानी वॉरेन बफेट के साथी ने, चार्ली मुंगेर ने। रिच ट्रेडर को टिप देते हैं कि यहाँ पर ट्रेडिंग सिस्टम एक हर व्यक्ति के लिए एसेंशियल या फिर इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ट्रेडिंग सिस्टम बनाने के लिए उपयोग किए जाने वाले सिद्धांत मूल रूप से समान होते हैं। आपको चुनना होगा कि आपका सिस्टम उच्च यानी हाई प्रॉफिट लो नुकसान के साथ आपको क्लोजिंग करना आना चाहिए। आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो कितना है उस सिस्टम पर। आपको stop loss, option contract, future contract, position sizing के रिस्क की मैनेज को लागू करना होगा। ये था दोस्तों ट्रेडिंग साइकोलॉजी का चैप्टर पाँच, यानी कि पूरा पार्ट वन ख़त्म होता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं स्टूडियो में। जय हिंद।